हाई फ्रेंड्स इस वीडियो में आज हम लोग सिग्नम फंशन को डिस्टकस करेंगे ठीक है तो सिग्नम फंशन क्या है अब फंशन एफ एक्स जो कि डिफाइंड हो 1 if x is greater than 0, 0 if x is equal to 0 and minus 1 if x is smaller than 0 मतलब कि अगर कोई फंशन ऐसा डिफाइंड हो that is कि हम x में कोई भी रियल वैल्यू को पुट करें मगर हमारा जो रेंज that is 1, 0 और minus 1 ही आए सिफ तो उस फंशन को हम लोग सिग्नम फंशन बोलेंगे ठीक है that is जो हमारा डोमेन है that is x उसमें हम कुछ भी वैल्यू पुट कर सकते हैं मगर जो रेंज है that is ये वाला वो सिफ तीन ही आने वाला है that is 1 आएगा जब x जो है वो जीरो से बड़ा हो 0 आएगा if x is equal to 0 हो और minus 1 आएगा if x is smaller than 0 हो ठीक है तो अगर हम ग्राफिकली इसको देखें तो अगर हम इसको ग्राफिकली प्लॉट करें तो उसका जो ग्राफ होगा that is यहाँ पे 1 यहाँ पे 2 यहाँ पे 3 यहाँ पे 4 यहाँ यह सब x का वैल्यू है और यह जो हमारा यह जो है वो डोमेन है और यह हमारा रेंज है जो हमको मिलने वाला है ठीक है तो यह हो गया minus 1 यह हो गया minus 2 यह हो गया minus 3 यह हो गया minus 4 Now, जब हम x is equal to 1 put करेंगे, that is f1 put करेंगे, क्योंकि वो 0 से बड़ा है, तो उसका answer राएगा 1, so हमारा point यहां पर बनेगा, अगर 2 put करेंगे, क्योंकि 2 फिट से 0 से बड़ा है, तो point हमारा यहां पर आएगा, 3 put करेंगे, फिर भी हमारा point यहां पर आएगा, and 4 भी put करेंगे, त that is x is equal to 0, पर यह 0 है, तो यह हमारा point यहां पर आएगा, now अगर जब हम minus 1 से छोटा, that is 0 से छोटा कोई quantity put करेंगे, that is minus 1 अगर ले, तो उसका जो answer है, वो भी minus 1 होगा, that is यहां पर हमारा point होगा, अगर minus 2 ले, क्योंकि 0 से वो छोटा quantity है, तो यहां पर हमारा, आएगा minus 1, that is यहां पर हमारा point आएगा, अगर minus 3 ले तो यहां, minus 4 ले तो यहां and so on, तो हमारा जो graph बनेगा, वो कुछ इस टाइप का graph बनेगा, ठीक है, that is this, now अगर एक सिग्नम फंशन का हम example ले, that is fx is equal to mod x by x, तो यह एक सिग्नम फंशन है, क्योंकि जब हम x is equal to कोई भी value put कर रहे है, that is, अगर मान लिए हम minus 3 पुट किये, तो minus 3 by minus 3, तो यह तो mod से निकला, तो यह बन गया 3 by minus 3 is equal to minus 1, अगर हम यहां पर हम लिए 3, तो यह हमारा आएगा 1, अगर हम लिए 0, तो यह हो जाएगा 0, तो हमारा यह function fx is equal to mod of x by x, जो है, वो एक सिग्नम फंशन है,